Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. Friends, अगर आप अपने बच्चे को एक ही डिश खिलाकर परेशान हैं और बच्चा खाता भी नहीं है और आपको ये चिंता लगी रहती है कि बच्चे को पूरा पोषण मिल रहा है या नहीं, तो आज हम जो रेसिपी लेकर आए हैं उससे आपके बच्चे को पूरा न्यूट्रिशन मिलेगा। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और पौष्टिकता से भरपूर है। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए एक कुकर में एक चम्मच गाय का घी गर्म कर लिया है। बच्चों का खाना बनाते समय ट्राई करें कि गाय का घी ही यूज़ करें। अब हम इसमें तीन से चार चम्मच ओट लेंगे और इसको दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। ओट को रोस्ट करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जैसे ही ओट रोस्ट हो जाएँगे, इसमें आधा प्याज बारीक कटी हुई, आधा आलू बारीक कटा हुआ, आधा टमाटर बारीक कटा हुआ, आधी गाजर बारीक कटी हुई, आधा कटोरी फूल गोभी बारीक कटी हुई, दो से तीन बीन्स कटी हुई, चार पाँच मटर के दाने ऐड करेंगे। और आधा चम्मच के करीब नमक ऐड करेंगे। नमक की क्वांटिटी आपको कम ही रखना है। अब हम इसमें बहुत ही थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर या सफ़ेद मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। अब इसमें आधा ग्लास के करीब पानी ऐड करेंगे। वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसको मिलाकर तीन से चार सीटी ले लेंगे। फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। हमारे कुकर में चार सीटी आ गई हैं। हमने अपने कुकर का प्रेशर रिलीज़ कर दिया है। आप देख सकते हैं सारी वेजिटेबल्स और ओट अच्छे से पक चुके हैं। अगर आपका बच्चा एक से दो साल का है तो आप इसको एक मिक्सर में डालकर कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। आप इसको बच्चे को दिन में दो बार दे सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।